एक बार जंगल में रहने वाली चालाक लोमड़ी की मुलाकात सीधे साधे गधे से हुई। उसने गधे के सामने मित्रता का प्रस्ताव रखा। गधे का कोई मित्र नहीं था। उसने लोमड़ी की मित्रता स्वीकार कर ली। दोनों ने एक दूसरे को वचन दिया कि वे सदा एक दूसरे की सहायता करेंगे। उस दिन के बाद से दोनों अपना अधिकांश समय एक दूसरे के साथ गुजारने लगे। वे जंगल में घूमा करते, घंटों एक दूसरे से बातें किया करते। गधा लोमड़ी के साथ पाकर बहुत खुश था। एक दिन दोनों जंगल के तालाब किनारे बातें कर रहे थे, तभी वहां जंगल का राजा शेर पानी पीने आया। उसने गधे को देखा तो उसके मुंह में पानी आ गया। लोमड़ी को शेर की मनसा भापते देर नहीं लगी। वह सोचने लगी, क्यों ना शेर से समझौता किया जाए, मैं उस गधे को मारने में सहायता करूंगी, इस तरह मेरे भोजन की व्यवस्था हो जाएगी। वह शेर के पास गई और मधुर स्वर में बोली, वनराज, यदि आप उस गधे का मांस खाना चाहते हैं तो आपकी सहायता कर सकती हूँ। बस आप मुझे यही वचन दीजिए कि मुझे आप कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और थोड़ा मांस मुझे भी खाने को देंगे। शेर भला सामने से आ रहे प्रस्ताव को अस्वीकार कैसे करता, वह मान गया। अगले दिन योजना अनुसार लोमड़ी को भोजन ढूंढने के बहाने जंगल में एक ऐसे स्थान पर ले गई जहां एक गहरा गड्ढा था। लोमड़ी की बातों में उलझे गधे की दृष्टि गड्ढे पर नहीं गई और वह उसमें गिर पड़ा। लोमड़ी ने तुरंत पेड़ के पीछे शेर को इशारा किया। शेर भी इसी अवसर पर ताक पे था। उसने पहले लोमड़ी पर हमला किया, उसे मारकर उसका मांस खाया, बाद में गधे का मारकर उसका मांस खाया। तो दोस्तों, इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि मित्र को धोखा देने वाले का परिणाम हमेशा बुरा होता है। तो दोस्तों, आज की कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।